नीट एग्जाम देश के कठिनतम परीक्षाओं में से एक है, जिसमें हर साल लगभग 24 लाख से अधिक स्टूडेंट्स बैठते हैं। अच्छे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन पाने के लिए स्टूडेंट्स दिन रात कड़ी मेहनत करते हैं ताकि एंट्रेंस एग्जाम यानी national eligibility cum entrance test NEET exam में बेहतर रैंक हासिल कर सकें। चार जून को नीट रिजल्ट जारी होने के बाद एग्जाम पास करने वाले स्टूडेंट्स की सफलता की कहानी सामने आ रही है। ऐसी कहानी है आगरा के परिवार की, जहां एक ही परिवार के तीन बच्चों ने नीट एग्जाम पास किया है। करीब तेरह लाख बच्चों ने इस बार ये परीक्षा पास की है। ऐसे में Uttar Pradesh के आगरा में एक ही परिवार के तीन बच्चों ने नीट में बाजी मारी। आगरा के कृष्ण बाग दयालबाग के रहने वाले महावीर प्रसाद त्यागी और उनके छोटे भाइयों के बच्चों को नीट में कामयाबी मिली है। पूजा त्यागी ने 720 में से 676 नंबर, मनोज 671 और मानसी त्यागी ने 640 अंक हासिल किए हैं। आगरा के कृष्ण बाग के रहने वाले महावीर त्यागी ने बताया कि उनके परिवार के बच्चों ने उनका नाम रोशन किया है। अब उनके पूरे परिवार को सब डॉक्टर वाली फैमिली के नाम से बुलाएंगे। उन्होंने बताया कि उनके बेटे अजय त्यागी पहले से ही एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहे हैं। इस बार के नीट एग्जाम में उनके दो छोटे भाइयों के बच्चों ने एक साथ नीट एग्जाम क्रैक किया है। अब हमारे घर में चार डॉक्टर हो गए, ये हमारे परिवार के लिए गर्व की बात है। महावीर प्रसाद त्यागी के भाइयों के बच्चों ने नीट पास करने के लिए नियमों का सख्ती से पालन किया है। बच्चों ने दो साल तक टीवी और मोबाइल से दूरी बना रखी थी। इसी के साथ उन्होंने सोशल गैदरिंग और आउटडोर एक्टिविटी में भी शामिल होना बंद कर दिया था। उन्होंने बताया कि तीनों बच्चे रोज अपनी पढ़ाई के लिए 12 से 14 घंटे देते थे और एक दूसरे की मदद से अपने सारे डाउट्स क्लियर किया करते थे।